तीसरा जो importance है वो है society के लिए। society को क्या बेनिफिट मिलता है sales promotion से। पहला टॉपिक है एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज। सोचकर देखिए कि sales promotion की हमने जैसे ही टेक्निक्स फॉलो करनी स्टार्ट की, हमने जैसे ही कोई नया नया ऑफर निकाला, क्या होगा? डिमांड इंक्रीज हो जाएगी। डिमांड जैसे ही इंक्रीज होगी हमको ज्यादा इंडस्ट्रीज लगानी होगी, नई नई यूनिट, नई नई फैक्ट्रीज हमको लगानी होगी, हाई लेवल का प्रोडक्शन करना होगा। हाई लेवल के प्रोडक्शन को करने के लिए हमें बहुत सारे लोगों की जरूरत पड़ेगी। डेफिनेटली sales promotion की वजह से क्या हुआ, एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज बढ़ जाती है, लोगों को रोजगार मिलना स्टार्ट होता है। क्यों मिलता है? क्योंकि जब प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ेगी तो हमें फैक्ट्रीज और लगानी होंगी। फैक्ट्रीज अगर हम और लगाएंगे तो डेफिनेटली लोगों को नौकरियों पे तो रखना ही होगा जो प्रोडक्शन करने में हमारी हेल्प करेंगी। Need सेटिस्फाई, customers की need भी सेटिस्फाई होती है, society की need भी सेटिस्फाई होती है। कभी-कभी society चाहती है कि उनको अच्छा क्वालिटी का प्रोडक्ट मिले, कम प्राइस पे मिले या कोई ऑफर के अंदर मिल जाए, तो कहीं ना कहीं society की जो need होती है, आवश्यकता होती है, वो भी सेटिस्फाई हो ही जाती है। तीसरा जो बेनिफिट है वो है लोअर इनकम क्लास के लिए। कुछ कैटेगरी ऐसी भी होती है, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी इनकम ज्यादा अच्छी नहीं होती है, तो हम जब sales promotion के अंडर में प्राइस कम करते हैं या एक के साथ एक फ्री देते हैं या एक के साथ दो फ्री या कैश रिफंड कर देना या रिबेट दे देना या डिस्काउंट दे देना, तो ये सारी टेक्निक्स उन लोगों को बहुत बेनिफिट देती हैं जिनकी इनकम रियलिटी में बहुत कम होती है। लोअर क्लास, उन लोगों को बेनिफिट मिल जाता है और वो लोग परचेज करने में अपना फायदा समझते ही हैं, तो कहीं ना कहीं society को भी बेनिफिट होता ही है। तो हमने डिस्कस किया role of sales promotion, जिसमें बेनिफिट हम बात कर रहे हैं businessmen को क्या बेनिफिट है, manufacturer को, customers को क्या बेनिफिट मिलने वाले हैं, society को क्या बेनिफिट मिलने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो हम डिस्कस करेंगे sales promotion की ऐसी कौन सी एक्टिविटीज हैं, लाइक डिस्काउंट क्या होता है, रिबेट क्या होता है, कैशबैक ऑफर क्या होता है। तो मिलते हैं ये सारे टॉपिक्स को study करने के लिए नेक्स्ट वीडियो में।